सदन चलने दीजिए, क्या है नारेबाजी क्यों कर रहे हो? सदन की कार्रवाई स्थगित की जाती है।
अगर हमारे देश की अमीरी का अंदाजा लगाना है तो कभी हमारे नेताओं से लिए जनाब, हर दिन करोड़ों रुपए की लागत के बावजूद हमारे देश की संसद केवल नेताओं के हंगामे और इस हंगामे की वजह से जो एक ब्लॉक होता है उसकी वजह से ठप कर दी जाती है और देश की जनता की मेहनत की पूंजी इस हंगामे की भेंट चढ़ जाती है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Swadesh Vishesh में। मैं हूं आपके साथ प्रशांत पांडे। सबसे पहले हम आपको साफ कर दें कि आज के हमारे मुद्दे का मकसद किसी भी तरह की कोई राजनीतिक डिबेट या आरोप प्रत्यारोप नहीं है, बल्कि हम समस्या और उसके समाधान की क्या तस्वीर हो सकती है उसकी एक, उसका एक खाका खींचने की कोशिश करेंगे। सवाल है कि आखिर क्यों हर दिन करीब 10 करोड़ से ऊपर की लागत से चलने वाली सदन की कार्यवाही नेताओं के हंगामे की भेंट चढ़ा दी जाती है। आखिर क्यों? ये पैसा तो देश की जनता का है, इसकी परवाह क्यों नहीं किसी को है? तो आखिर क्यों इसे लेकर किसी तरह के कड़े कदम नहीं उठाए जाते और एक तरह की गंभीरता नजर नहीं आती? बार-बार सदन की कार्रवाई ठप होती है और एक बार फिर हंगामे की भेंट चढ़ती है। आए दिन हम ये खबरें देखते और सुनते हैं कि संसद की कार्यवाही आज भी, जी हां जरा नोट कीजिए, संसद की कार्यवाही आज भी हंगामे की भेंट चढ़ गई। आजकल भी यही सूरत हाल है। आज संसद के चालू बजट सत्र के दूसरे चरण के आठवें दिन भी हंगामे के बाद सदन की कार्यवाही शाम छह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है और हंगामा भी केवल उस मुद्दे पर जो पिछले सात दिनों से चला आ रहा है। वार पलटवार और संसद की कार्यवाही के दौरान हंगामा ही आज के दौर में नेताओं की राजनीति को बयां कर रहा है और महंगाई, अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर शोर और खुद पर लाखों का खर्च करने वाले नेता जनता के पैसे की परवाह किए बिना लोकतंत्र के इस मंदिर का किस तरह से समय बर्बाद करते हैं, किस तरह से लगातार जनता के पैसे को एक तरह से उनका, उनकी बर्बादी होती है और इन सब के बीच न तो जवाबदेही है, ऊपर से काम से बचते जरूर नजर आते हैं। और आज इसी मुद्दे पर हम एक चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ मेहमानों का खास पैनल भी होगा, लेकिन सबसे पहले जो सवाल हम उठाने वाले हैं उस पर एक निगाह डाल लेते हैं। तो Swadesh Vishesh में आज हम पांच अहम सवाल उठा रहे हैं। संसद में आखिर कब तक ये संग्राम के हालात बने रहेंगे? बड़ा सवाल है कि आखिर कब तक Taxpayers का पैसा इसी तरह से बर्बाद होता रहेगा। हमारा तीसरा बड़ा सवाल, बार-बार ये जो हंगामा है इसके लिए आखिर जिम्मेदार कौन है? ये पैटर्न बदल क्यों नहीं रहा और इसकी जिम्मेदारी और जवाबदेही किसकी है? सुख सुविधा तो भरपूर हमारे नेता उठा रहे हैं, हमारे माननीय उठा रहे हैं, लेकिन लगता है कि ये हंगामा जो है वो काम से दूरी का एक, एक तरह से सबसे आसान जरिया बन चुका है। तो ये बड़े सवाल हम उठा रहे हैं। इसके अलावा जानेंगे कि समस्या के मूल में क्या है और इसका समाधान कैसे होगा और मौजूदा हालात में आखिर किस तरह की स्थितियां हैं। और इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ देश के जाने माने वरिष्ठ पत्रकार सतीश के सिंह सर भी जुड़ रहे हैं और हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो हमें ताजा जो इस वक्त सूरत हाल है उससे रूबरू कराएंगे। सतीश सर, बहुत बहुत स्वागत आपका ET Now Swadesh में एक बार फिर से। चर्चा के लिए मैं आपके पास आऊंगा, कुछ गंभीर सवाल हैं और ये चर्चा बेहद जरूरी है, लेकिन सबसे पहले अपने सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी का मैं रुख करूंगा। प्रकाश, अगर हम ताजा घटनाक्रम देखें, ताजा हालात देखें, तो इस पूरे हंगामे की वजह से आखिर वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिल हैं, कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चर्चाएं हैं जो इस वक्त थम सी गई हैं?
देखिए, अगर आप आंकड़ों पर नजर डालें तो करीब करीब 35 ऐसे बिल हैं जो पेंडिंग हैं और उम्मीद ये की जा रही थी कि बजट सेशन में कुछ इंपॉर्टेंट बिल्स है जिसको सरकार पास करा लेगी, जिस पर चर्चा होगी। हालांकि इस बात की संभावना पहले भी नहीं थी कि ये पूरे के पूरे 35 बिल सरकार पास करा लेगी, लेकिन कई ऐसे इंपॉर्टेंट बिल्स थे जिस पर कैबिनेट की मंजूरी भी मिल गई है। स्टैंडिंग कुछ बिल्स ऐसे हैं जिस पर स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट भी आ गई है, उस पर सरकार चर्चा करा सकती थी और फिर इस बिल को संसद की मंजूरी मिल जाती। लेकिन हंगामे के बीच बिल्कुल कामकाज ठप है और जितने भी इंपॉर्टेंट बिल्स हैं उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। अगर आप उन बिल्स पर नज़र डालें तो 35 बिल है जिसका जिक्र मैंने किया, उसमें से 26 बिल ऐसे हैं जो कि Rajya Sabha में पेंडिंग है, 9 बिल ऐसे हैं जिस पर कि लोकसभा की मंजूरी की ज़रूरत अभी है। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, उम्मीद ये की जा रही थी कि इसको सरकार बजट सेशन में पेश करेगी, हालांकि कैबिनेट की मंजूरी मिलना इस पर बाकी है, लेकिन कामकाज ही नहीं हो रहा है, लिहाजा इसकी संभावना बेहद कम नजर आ रही है कि इस सेशन में इसको पेश किया जाए। इसके अलावा DNA technology use and application bill था, उम्मीद थी कि इसको भी सरकार पेश करेगी, लेकिन ये बिल भी पेश नहीं किया जा सका। कुछ और इंपॉर्टेंट बिल्स पर नजर डालें, जिसमें the prohibition of child marriage amendment bill 2021, the electricity amendment bill जो कि स्टैंडिंग कमेटी के पास है, उम्मीद की जा रही थी कि कमेटी अपनी रिपोर्ट सौंपेगी, उस पर भी कोई क्लैरिटी नहीं है। इसके अलावा the maintenance and welfare parents and senior citizens amendment bill, the competition amendment bill जैसे तमाम ऐसे बिल्स हैं जो कि पेंडिंग हैं। उम्मीद की जा रही थी कि जो स्टैंडिंग कमेटी के पास जो बिल भेजे गए हैं उसकी रिपोर्ट आएगी, सरकार उस पर चर्चा कराएगी और उसके बाद संसद की संसद की मंजूरी इन पेंडिंग बिल्स पर मिलेगी, लेकिन उसकी संभावना फिलहाल दूर दूर तक नजर आ नहीं, नहीं आ रही है, जैसे कि इस वक्त गतिविधियां बनी हुई है संसद के भीतर। ऐसे में सवाल उठता है कि अब सरकार की रणनीति क्या होगी, आगे इस पर सरकार कैसे आगे बढ़ेगी। और पहले ही कुछ ऐसे बिल्स थे जिस पर कि विवाद की स्थिति बनी हुई थी, एक राय नहीं बन पा रही थी, अलग-अलग स्टेक होल्डर्स के बीच में सरकार ने उसको लिस्ट नहीं कराया और उसको टालने के मूड में थी, लेकिन जो इंपॉर्टेंट बिल जिस पर कि आम सहमति बन सकती थी उस पर भी कामकाज नहीं हो रहा है। ऐसे में इस वक्त लॉक जैम की स्थिति है और जो स्थितियां बनी हुई है उसमें ना अपोजिशन और ना सरकार दोनों ही पीछे हटने को तैयार नजर नहीं आ रहे हैं। आठवां दिन है, कोई कामकाज नहीं हुआ है। हालांकि इन सब के बीच में दो बिल पास कराए गए हैं, एक दो अप्रोप्रिएशन बिल, अप्रोप्रिएशन बिल के अलावा जम्मू कश्मीर का बजट भी पास करा लिया गया है, लेकिन इसके अलावा कोई भी इंपॉर्टेंट कामकाज पिछले आठ दिनों में नहीं हुआ है। तो बजट सेशन का जो दूसरा चरण है पूरी तरीके से आप देखिए कि बाधित नजर आ रहा है अभी तक, और कई दौर की बैठकें जो है फ्लोर लीडर्स के साथ Rajya Sabha के चेयरमैन, लोकसभा के स्पीकर कर चुके हैं, लेकिन अभी भी आम सहमति नहीं बन पाई है कि किन मुद्दों पर चर्चा होगी, कैसे इस गतिरोध को दूर किया जाएगा और स्थितियां जस की तस बनी हुई है। जी
बिल्कुल बिल्कुल, और ये ये बड़ी चिंता की स्थिति है कि इतना महत्वपूर्ण सत्र, इतने महत्वपूर्ण बिल और जिन पे चर्चा की जानी थी वो सभी इस वक्त अधर में हैं। सतीश सर, जब संसद का महत्वपूर्ण सत्र चलता है तो अपेक्षा ये रहती है कि बेहतर चर्चा हो, समाधान की दिशा में कुछ व्यवहारिक जो है वो कदम उठाए जाएं, कुछ एक एक बेहतर तस्वीर निकले। लेकिन हम ये देख रहे हैं हाल के कुछ सालों से कि हंगामा जो है वो सदन चलना एक अलग बात हो गई है, ये हंगामा जो है वो मुख्य चीज़ हो गई है। सदन चलते ही और हंगामे की तस्वीर उभरती है। आप तो एक अरसे से सदन में इस तरह की तस्वीर देखते आए हैं, आखिर समस्या के मूल में है क्या चीज़, कहाँ दिक्कत ज़्यादा बढ़ जा रही है और ऐसे गतिरोध जो हैं ये लंबे क्यों चलने लग रहे हैं?
देखिए, राजनीति जो है, जो वोट की राजनीति है, सत्ता और विपक्ष की, वो अब राजनीति से ज़्यादा युद्ध बन गया है। तो देश में जो समसामयिक जो राजनीतिक स्थिति होती है, मुद्दे जो बड़े होते हैं, जिस पर एक दूसरे पर वार किया जाता है, उसी पर निर्भर करता है कि कैसी स्थितियाँ हैं, उसी के आधार पर तय होता है कि संसद में कितना कामकाज होगा, कितना प्रोडक्टिव होगा संसद जो है कार्यवाही में, या संसद चलेगी या नहीं चलेगी। ये सबको मालूम था कि इस सत्र से पहले की स्थितियों का जैसा निर्माण हो रहा था, और पीछे भी हमने देखा था पहले भाग में कि यही कुछ आशंका थी और जो कुछ हो रहा है और अब ये और होगा, कोई रास्ता दिख नहीं रहा है, क्योंकि जो एक राजनीतिक स्थिति है, जो मैंने जैसा कहा कि वो पहले एक एडवर्सरी के रूप में देखा जाता था, सत्ता और विपक्ष में ऐसे देखते थे, अब ऐसा लगता है जैसे दुश्मनी में बदल गया, तो कोई झुकने के लिए तैयार नहीं है। और एक बात और इस इस भाग में कि देखिए, लंबे समय से आपने खुद ही कहा कि मैं देखता आया हूं, सब लोगों ने देखा है, और इसी तरह से संसद चल, चलता रहा है। कई ऐसे मौके हुए जो दिनों दिन, महीनों महीनों, मतलब आप संसद चला ही नहीं, मुद्दों मुद्दे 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 कुछ हो गए, ज्वलंत हो गए, कुछ आरोप हो गए, कुछ वगैरह वगैरह हो गए, और उसमें राजनीति भी चल गई, तो उसमें तो है इस तरह से चलता है। एक पक्ष और भी है, देखिए, संसद का न चलना भी एक संसदीय राजनीति का हिस्सा है, ये भी एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज है। और हम इस बार देख रहे हैं जो आरोप लगाया जा रहा है कि ऑपोजिशन वालों को मैं सुन रहा था, वो कह रहे हैं कि इस बार सरकार के मंत्री नहीं चलने दे, तो ये ऐसी स्थिति भी हो रही है। लेकिन वो तो आरोप लगाने की बात है कि कौन अपने ऊपर आरोप ले लाए, इससे पहले दूसरे पर लगाओ, लेकिन स्थितियां जो हैं वो इसी प्रकार से बनी हुई है। कैसे ये गतिरोध टूटेगा मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अब तो और देख रहा हूं कि राजनीति और जो है बहुत गर्माती जा रही है, और अभी क्या ये रूप लेगा, किस प्रकार की लड़ाई और होगी, क्या-क्या होगा, अभी हम मेरे दिमाग में तो कई चीजें आ रही हैं, तो अभी देखना होगा कि कब ये कैसे क्या होता है।
बड़ी ये ये जो चीजें हैं कि राह जो सोची जा रही है या राह जो देखी जानी चाहिए, क्या उस ओर कोई ध्यान ही नहीं दे रहा? अगर हम विपक्ष की बात करें तो क्या एक ऐसी स्थिति बन गई है कि विपक्ष के लिए सरकार को घेरना प्राथमिकता हो गई है, सदन ना चलना, जैसा सर कह रहे थे कि संसदीय प्रणाली में सदन ना चलना भी एक तरह की स्थिति रहती है, लेकिन लगातार जब एक लंबे समय तक इस तरह की स्थिति होती है और इसकी इसकी पुनरावृत्ति बार बार होती है तो बड़े सवाल पैदा होते हैं। और इन सब के बीच जरा मैं कुछ आंकड़े अपने दर्शकों के सामने रखना चाहता हूं। ग्राफिक्स के जरिए आपके सामने हम आंकड़े रखते हैं कि आखिर जो स्थितियां हैं वो किस तरह से आपका जो आपकी जो गाढ़ी कमाई है उसको ठप कर रही है। तो संसद ठप से कितना नुकसान है, जरा ये पिक्चर देखिए। एक दिन अगर हंगामा होता है तो और प्रतिदिन औसतन सात घंटे हंगामा होगा और एक हफ्ते में जो ये नुकसान बढ़ता है वो होता है नवासी करोड़। हर घंटे सवा करोड़ का नुकसान, सात घंटे प्रतिदिन का नुकसान और हर दिन दस करोड़ से ऊपर की जो धनराशि है वो स्वाहा हो जाती है। और इस तरह से जब आकलन करें तो एक हफ्ते में नुकसान नवासी करोड़ का होता है। ये नवासी करोड़ मायने रखते हैं। बड़ा सवाल है कि आखिर ये जो पिक्चर है इसे बदलना क्यों नहीं जा रहा है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन जरा प्रकाश के पास हम रुख करते हैं। प्रकाश, सबसे बड़ा सवाल यह है कि अब जब छह बजे के बाद कार्यवाही शुरू होगी तब किस तरह की तस्वीर होगी? फाइनेंस बिल की काफी चर्चाएं हैं, आ, क्या कुछ कहा जा, क्या गहमा गहमी चल रही?
देखिए, सरकार ने तो अपनी मंशा जाहिर कर दी है और जो सप्लीमेंट्री बिजनेस लिस्ट जारी किया गया है उसके हिसाब से लोकसभा में आज ही जो फाइनेंस बिल 2023 है उसको वित्त मंत्री पेश करेंगी, उस पर चर्चा होगी और उसको पास कराने के भी प्रयास किए जाएंगे। और इस बात की संभावना भी है कि हंगामे के बीच ही सही फाइनेंस बिल को पास करा लिया जाए और यही इम्पोर्टेंट बिल है जिसके ऊपर सरकार का इस वक्त फोकस भी है, क्योंकि इसके बाद फाइनेंस बिल को पास कराना बेहद ज़रूरी है। लेकिन इसके अलावा सरकार की भी मंशा नहीं दिख रही है कि वो जो दूसरे इम्पोर्टेंट बिल्स हैं उसको लाने के प्रयास करे, उस पर चर्चा कराने के प्रयास करे और फिर उसको पास कराया जाए। सरकार की भी मंशा फिलहाल नहीं दिख रही है। लेकिन ये ज़रूर है कि जब छः बजे संसद की कार्रवाई शुरू होगी तो वित्त मंत्री फाइनेंस बिल पेश करेंगी और उसको पास करा लिया जाएगा, भले ये हंगामे के बीच ही हो। और विपक्ष भी ये चाहेगा कि फाइनेंस बिल को पास करा लेने दिया जाए, क्योंकि विपक्ष भी का जो एजेंडा है, जो मुद्दा है, उससे फाइनेंस बिल को पास नहीं कराने से वो विपक्ष का मकसद जो है पूरा नहीं होने जा रहा है। ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट इसका पक्ष ये है कि क्या क्या सरकार संसद के की जो कार्यवाही है उसको स्थगित करा दे, कर देगी। आ, जितने दिन अभी बचे हुए हैं क्या उसके पहले ही आ, संसद को स्थगित कर दिया जाएगा?
ये भी सवाल है जिस पर चर्चा चल रही है और हमारे सोर्स बता रहे हैं कि इस पर भी सरकार मंथन कर रही है। लेकिन इन सब के बीच में सबसे बड़ा सवाल ये है कि संसदीय कार्य प्रणाली में अगर संसद में गतिरोध लंबे वक्त तक जारी रहता है तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसकी है कि संसद को चलाया जाए? तो जाहिर तौर पे सबसे बड़ी जिम्मेदारी सरकार की बनती है। लेकिन सरकार अब नए स्ट्रैटेजी के तहत विपक्ष के ऊपर दबाव बनाने के प्रयास कर रही है कि अगर संसद नहीं चलता है तो विपक्ष को भी इसके लिए जिम्मेदारी लेनी होगी, उसे भी एक कदम आगे बढ़ना होगा। और सरकार के मंत्री इस बात का जिक्र बार बार करते रहे हैं, उन्होंने बयान भी दिए हैं खुलकर कि विपक्ष एक कदम आगे बढ़ाए, सरकार दो कदम आगे बढ़ने को तैयार है। ऐसे में गतिरोध की स्थिति अभी भी बनी हुई है और अभी तक जो स्थिति दिख रही है उसके हिसाब से जो बचे हुए दिन हैं, अगर संसद की कार्यवाही जारी भी रहती है तो कामकाज की संभावना बेहद कम नजर आ रही है, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं उन दोनों ही मुद्दों पर दोनों ही पक्ष पीछे हटने को तैयार नहीं है। विपक्ष का यह कहना है कि राहुल गांधी माफी मांगे और आ, सर, आ, सरकार का यह कहना है कि राहुल गांधी माफी मांगे अपने बयानों के लिए जो उन्होंने विदेश में दिए हैं, और विपक्ष का यह कहना है कि अदानी प्रकरण पर सरकार जेपीसी का गठन करे और उस पर चर्चा कराए, और दोनों ही इसको लेकर सहमत नहीं है। विपक्ष ये भी विपक्ष का यह भी कहना है कि सरकार संसद को कार्यवाही को बाधित कर रही है, क्योंकि अगर राहुल गांधी लोकसभा के मेंबर हैं तो फिर Rajya Sabha की कार्यवाही क्यों नहीं चल रही है, वो सर, उसको क्यों स्थगित किया जा रहा है और सरकार ही सदन नहीं चलने दे रही है, ये विपक्ष के आरोप हैं, सरकार की अपनी दलील है। ऐसे में जब तक आ, दोनों ही पक्ष बैठकर मामले को नहीं सुलझाते हैं, फ्लोर लीडर्स के साथ सहमति नहीं बनती है, तब तक स्थितियां ऐसी रहेंगी। इन सब के बीच में फाइनेंस बिल 2023 को पास जरूर करा लिया जाएगा, लेकिन बाकी बिल पर चर्चा हो और उसको पास कराने के लिए लाया जाए, इस बात की संभावना बेहद कम नजर आ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अहम बात आपने कही कि आखिर जिम्मेदारी किसकी है, और इसी सवाल के साथ मैं सतीश सर आपके पास आना चाहूंगा। एक तरफ हम देखते हैं कि सत्ता पक्ष पर यह आरोप लगता है कि वो आ, आ, सवाल पूछने नहीं दे रहे हैं, वो सही प्रश्नों के जवाब नहीं दे रहे हैं। दूसरी ओर हम विपक्ष की ओर से भी देखते हैं कि ये जो ब्लॉक नजर आता है, ये जो गतिरोध नजर आता है, उसमें एक मंशा बार बार सरकार को घेरने की होती है, या एक आ, एक पहलू ये भी है कि विपक्ष के लिए भी बड़ी स्थिति है कि साहब अगर कोई मुद्दा उनके हाथ में आए तो वो इतनी जल्दी छोड़ कैसे दें। तो ऐसे में जिम्मेदारी सबसे बड़ी किसकी है?
जिम्मेदारी तो ऐसे मानूंगा कि मैं दोनों की है, कि दोनों संसद के हिस्से हैं, दोनों विपक्ष और सत्ता पक्ष, कि हमारा संसदीय लोकतंत्र है, हमारे यहाँ लोकतांत्रिक व्यवस्था है, हम संविधान के हिसाब से चलते हैं, हम जवाबदेही के आधार पर, उत्तरदायित्व के आधार पर सामूहिक या व्यक्तिगत चलते हैं। जिम्मेदारी तो सबकी है। ज्यादा और कम कहना आज के डेट में उतना <laughs> मैं बहुत मुनासिब नहीं समझता। बड़ी स्ट्रेटजी चल रही है। स्ट्रेटजी चल रही है कि कैसे दबाया जाए। विपक्ष अडानी पर सरकार को दबाना चाहता है और सरकार किसी भी सूरत में उसके लिए तैयार नहीं। और सरकार ने वो राहुल गांधी का मुद्दा उठाया। तो ये तो टकराव की स्थिति है ना तो टकराव में क्या कहा जाए? टकराव में तो दोनों पक्ष कुछ बातचीत करें, कुछ रास्ता निकालें, लेकिन किसी की कोई मंशा नहीं है। ये शुद्ध विशुद्ध छुच्छे, छुच्छी मैं कहूँगा कि ये राजनीति हो रही है और सबकी नज़र मुझे लगता है वो तेईस से ज़्यादा चौबीस पर है। तो ये स्थिति एक बन रही है। अब तो तरह तरह की बात आ रही है। तो अब देखते हैं कि आगे क्या हो, होता है कि कोई रास्ता निकलता नहीं। और ठीक कह रहे हैं जो आप संवाददाता हैं कि फाइनेंस बिल जो है वो पास हो जाएगा और उसमें किसी को कोई ज़्यादा आपत्ति मेरे ख्याल से भीतर भीतर नहीं होगी, दिखाने के लिए थोड़ा हल्ला करेंगे, लेकिन वो पास हो जाएगी। और वैसे भी मेरा ऐसा मानना है, मेरा जो अनुभव कहता है, मैंने बहुत लंबे समय तक संसद की रिपोर्टिंग की है कि अमूमन बहुत महत्वपूर्ण जब बिल रहता है तभी उस पर जो है लंबी बढ़िया सब मिलजुल के सारे पार्टिसिपेट करके चर्चा करते हैं। अन्यथा जो थोड़ा टेक्निकल बिल रहा, जो ऐसी चीज़ें रही, वो तो आप समझिए कि मिनटों में ही काम हो जाता है उसका, वो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मैंने कहा ना कि ये एकदम विशुद्ध राजनीति चल रही है कि कैसे इस बार सरकार को दबा देना है और सरकार ये जानती है कि अगर दबे तो फिर मामला गड़बड़ होगा, तो इसलिए ये टकराव बहुत बड़ा हो गया है। हमने पहले भी देखा है, कई ऐसे मुद्दे हुए हैं जिस पर टकराव लंबा चला है। वो फोर्स के समय का याद आता है, फिर वो हर्षद मेहता वाला जो घोटाला हुआ, हवाला का भी हुआ था, उस सब में भी सब ऐसे ही रहा है। और भी कई मुद्दे हैं, मतलब कोई भी आ, सरकार के समय, किसी भी सरकार के समय ये वाली चीज़ जो है वो अनवरत चलती ही रही है, टकराव वाली। कोई ऐसी मतलब ऐसा मिसाल नहीं मिलता है। तो जैसा कि मैंने कहा कि अगर डाइसेंट है और उसका अधिकार है तो रास्ता यही है कि डाइसेंट को आप स्वीकार करके उसका एक कोई बीच का रास्ता निकाले और अड़े रहेंगे दोनों साइड में, तब तो कुछ नहीं होगा। यही होगा जो हो रहा है। और आप हम भी तो मैंने आपसे पहले भी कह दिया कि भाई ये वाला भी जो सीन है वो भी एक संसदीय लोकतंत्र का हिस्सा रहा है, आज से नहीं बहुत पहले से हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल अहम बात आपने कही। और ये एक बड़ी ख़ास बात यह है कि ये जो ये जो गतिरोध है ये पहले भी होते रहे हैं, लेकिन आज के दौर में जब हम देख रहे हैं कि समय की इतनी कीमत हो गई है, इतने इतने पैसे खर्च हो रहे हैं, सांसदों का जो वेतन है वो इतना ज़्यादा है, इसके अलावा जो खर्च है और उसकी सीमाएं भी लगातार बढ़ती जा रही हैं, उस लिहाज से भी अब सोचना होगा। प्रकाश, एक चीज़ समझना चाहेंगे कि क्या क्या आगे की राह तय हो रही है, क्योंकि पिछले हमने दिनों देखा कि बहुत सारी मीटिंग्स हुई, हमने ये भी देखा कि अलग-अलग चैम्बर्स में बुलाकर बातचीत हुई, लेकिन कोई ख़ास तस्वीर नज़र नहीं आई। तो ऐसे में अब आगे आज का दिन तो एक तरह की उम्मीद है कि चलो फिनेंस बिल को लेकर किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर आगे कैसे काम चलेगा?
उस बात की संभावना बेहद कम नजर आई नजर आ रही है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि जो दूसरे इंपॉर्टेंट बिल्स हैं आ, उसको इंट्रोड्यूस किया जाए, उस पर चर्चा हो, क्योंकि विपक्ष इस बात के आ, लिए बिल्कुल भी तैयार नज़र नहीं आ रहा है कि जो उसके डिमांड है आ, उस पर सरकार अगर सहमत ना हो, उस पर चर्चा ना हो, जेपीसी का गठन ना हो तो वो पीछे हट जाए, क्योंकि उसकी अपनी राजनीति है। और जैसा कि सतीश के सिंह कह रहे थे, बहुत ही इम्पॉर्टेंट पहलू उन्होंने उठाया कि 2023 तो बहाना है, ये नज़र और जो निशाना है वो 2024 पर है। लिहाजा विपक्ष बिल्कुल भी पीछे हटने को तैयार नहीं है, उसको एक मुद्दा मिला है जिसको पूरी तरीके से भुनाने के प्रयास कर रहा है। लेकिन इसमें नुकसान सबसे ज़्यादा आम पब्लिक का है, जैसा कि जिक्र आप भी कर रहे थे, आपने कुछ ग्राफिक्स भी दिखाए, मैं उन ग्राफिक्स पे तो नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट बिल्स के बारे में ज़रूर कहना चाहूँगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप डेटा प्रोटेक्शन बिल को ले लीजिए। उम्मीद ये की जा रही थी कि बजट सेशन में इसको पेश किया जाएगा, आपके डेटा का, हमारे डेटा का क्या गलत इस्तेमाल हो रहा है उससे संबंधित एक क्लियर रोड मैप, एक क्लियर लॉ सरकार पेश कर रही थी कि उसका प्रोटेक्शन कैसे हो। इस पर अगर ये बिल पास हो जाता तो जाहिर तौर पे आम कंज्यूमर के लिए काफ़ी हितकारी होता। दूसरी तरफ अगर आप इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल की बात कर लीजिए, जो कि स्टैंडिंग कमेटी को भेजा गया है और उम्मीद ये की जा रही थी कि स्टैंडिंग कमेटी अपनी रिपोर्ट सौंपेगी और सरकार इस पर चर्चा कराएगी। इतना इंपॉर्टेंट बिल है। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में, डिस्ट्रीब्यूशन के सेक्टर में रिफॉर्म्स की बात अगर आप करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बिल है, लेकिन संभावना कम नजर आ रही है। इस बिल का एक अहम प्रावधान कहता है कि कोई भी कंपनी किसी भी इलाके में जाके इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में जा सकती है और वो बिजनेस कर सकती है। एक इलाके में आपको एक से ज़्यादा डिस्कॉम का फ़ायदा मिलता। मोबाइल सिम की तरह आप अपनी सहूलियत के हिसाब से, सर्विस क्वालिटी के हिसाब से आप डिस्कॉम्स बदल लेते तो जाहिर तौर पे आपको बेहतर सुविधाएं मिलती। आ, उस बिल के पास होने से, यानी इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल के पास होने से ये फ़ायदे कंज्यूमर्स को हो सकते थे। लेकिन अभी तो क्योंकि गतिरोध की स्थिति बनी हुई है, स्टैंडिंग कमेटी ने रिपोर्ट नहीं सबमिट की है, जाहिर है उस पर चर्चा का सवाल भी नहीं बनता है। तो इस तरीके से सीरीज ऑफ बिल्स है, अगर गंभीरता से उस पर चर्चा होती, उसको पेश किया जाता, आम कंज्यूमर के लिए, Taxpayers के लिए वो हितकारी ही होता। लेकिन जिस गतिरोध की स्थिति की, की वजह से उस पर कामकाज नहीं हो रहा है, उस पर कोई भी आ, हम गतिविधियां नहीं देख पा रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि अब आगे की रणनीति क्या होगी। मुझे जैसा कि राजनीतिक हलकों से और अपने सोर्सेस के थ्रू ये जानकारी मिल रही है कि सरकार सदन की कार्यवाही को समय से पहले ही ख़त्म करने पर विचार कर रही है और अगर एक बार फाइनेंस बिल पास हो जाता है तो फिर क्योंकि ये गतिरोध की स्थिति खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, ऐसे में सरकार ये इस बात को लेकर तैयार है कि सदन की कार्यवाही पहले स्थगित कर दिया जाए। इस मसले पर फ्लोर लीडर्स के साथ चर्चा भी हुई है, लेकिन क्योंकि फाइनेंस बिल पास नहीं हुआ है इसलिए इस पर सहमति नहीं बन पाई है। तो आज का जो दिन है, शाम तक जब फाइनेंस बिल पास हो जाएगा, अगर इस बात की संभावना नजर आ रही है, फिर ऐसे में ये जो तस्वीर है साफ होती नजर आएगी कि सरकार आगे क्या करना चाहती है, क्या सदन की कार्रवाई आगे भी चलेगी या इसको स्थगित कर दिया जाएगा।
वाकई वाकई बिल्कुल, तो आज का दिन महत्वपूर्ण।
लिहाजा आज का दिन काफी महत्वपूर्ण है।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे प्रकाश आपका, सतीश सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद इस खास विश्लेषण के लिए। और कोशिश यही थी इस चर्चा के जरिए ये समझने की कि ये जो हंगामा है, ये जो लगातार बढ़ता जा रहा है, इससे आम जनता का आखिर कितना नुकसान हो रहा है, कितने महत्वपूर्ण बिल हैं जो कि इस वक्त अधर में हैं और आगे की आखिर राह कैसी होगी। लेकिन इन सब का एक निचोड़ जो नजर आता है वो ये है कि चाहे सत्ता पक्ष हो चाहे विपक्ष, अब उन्हें ये समझना होगा कि जनता के मुद्दों को लेकर जो एक अपेक्षा ये होती है कि सदन के महत्वपूर्ण सत्र में जब इंपॉर्टेंट बिल वहां पास होने हैं तो वहां पर एक राय बनती हुई नजर आए, वो चाहे उस सत्र से पहले बनाई जाए, उस सत्र के दौरान अगर गतिरोध हो रहा है तो दोनों की ये जिम्मेदारी है कि वो कम से कम इस सत्र का सम्मान करते हुए जनता की जो गाड़ी कमाई है, जो कि Taxpayers हैं, उसका सम्मान करते हुए हर महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करें और आगे बढ़ें। बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में जुड़ने के लिए आप सभी का, और आप देखते रहिए ET Now Swadesh। नमस्कार।